राइट।
तो जो जितना देखेगा, जो जितना ऑब्जर्व करेगा, यूनिवर्स उसे उतना ही देगा।
देखा, वाह।
जितना बड़ा आपके पास रोड ब्लॉक होगा, उतना ही बड़ा आपके पास मिरेकल भी होगा।
वेलकम फ्रेंड्स, चलिए आज फिर से राम सर से बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इन सेशन को पसंद करने का, अपने कमेंट्स लिखने का और इनको शेयर करने का। चलिए राम सर से फिर से हम अपनी वार्तालाप को स्टार्ट करते हैं। तो राम सर, ये quantum leap क्या होता है?
quantum leap एक क्वांटम फिजिक्स का ही एक रूल है और ये हमारी लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंट है। बेसिकली अगर आप किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, law of attraction या लॉ ऑफ मैनिफेस्टेशन का साइंटिफिक रूल है।
जी।
quantum leap का मतलब है कि जब एक इलेक्ट्रॉन के अंदर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ वो गेन कर लेता है या उसे एक पर्टिकुलर एनर्जी मिलती है, डायरेक्शन मिलती है, तो वो लीनियर वे में नहीं बल्कि एक जंप मारता है और वो नेक्स्ट ऑर्बिट में चला जाता है।
जी। राइट।
और वो इस तरह से नेक्स्ट ऑर्बिट में जाता है कि वो वहीं को मानो बिलोंग करता हो, उसमें वहाँ रहने की सारी क्वालिटी होती है मानो।
जी।
और वो जो पास्ट छोड़ कर आया है, पुरानी जो छोड़ कर आया, वहाँ उसका कोई ट्रेस नहीं होता, यानी कि वहाँ उसका कोई निशान नहीं होता, यानी कि वो वहाँ लौटना भी नहीं चाहता, वहाँ कोई उसका ग्रेविटेशनल पुल भी नहीं है।
जी। जी। जी।
इसे quantum leap आप लेमैन लैंग्वेज की तरह से समझ सकते हैं।
जी।
फिजिक्स में नेचुरली रूल डिफरेंट आएगा।
राइट।
यही चीज़ हमारी लाइफ में भी है।
जी।
आप बहुत सारे लोगों को देखेंगे कि वो लीनियर वे में चल रहे हैं, लीनियर वे में चल रहे हैं, बस जैसी लाइफ चल रही है उसमें एक आध परसेंट दो परसेंट ग्रोथ लेते रहते हैं और उतना ही दूसरे उसके ऊपर कर्जे आई मीन खर्चे आते रहते हैं।
जी।
मान लेते हैं टेन परसेंट बढ़ा, उससे ज़्यादा उसका खर्चे का रेट बढ़ गया गवर्नमेंट का, जिसको आप इन्फ्लेशन रेट कहते हैं।
जी।
तो इसका मतलब है वो लीनियर वर्ल्ड में चल रहा है। लेकिन वहीं पर आप कुछ लोगों को देखेंगे कि वो बहुत नीचे थे, लेकिन उन्होंने अपने विचारों से, अपने बिलीफ से, अपनी आइडेंटिटी में या अपने गोल्स में एक नई एनर्जी डाली।
जी।
उन्होंने पुराने यकीनों को अडॉप्ट नहीं किया या उनके वो शिकार नहीं हुए और इमीडिएटली उन्होंने एक छलांग लगा दी and they reached the next level of the society.
जी।
And suddenly उन्होंने देखा कि वो दूसरे लेवल पर हैं और वहाँ पर उन्होंने ऐसा बिहेव करा नए लोगों के साथ जो पैसे वाले थे या रिच थे या उस लेवल के थे कि मानो वो वहीं को बिलोंग करते हों।
जी। जी।
और इसे हम quantum leap कहते हैं। बेसिकली है ये फिजिक्स का रूल, पर फिजिक्स में जो क्वांटम फिजिक्स है उसके रूल के अनुसार वह एनर्जी हमारे अंदर भी ज्यों की त्यों है कि हम कभी भी एक मोमेंटम गेन कर सकते हैं, मोमेंटम गेन करके एक पर्टिकुलर वेवलेंथ गेन कर सकते हैं, अपने विचारों की एक केमिस्ट्री को बदल सकते हैं।
जी।
इसे हम quantum leap कहते हैं।
जी।
तो याद रखना कि जब हम लीनियर ग्रोथ में चलते हैं कि रोजाना उतनी ही मेहनत कर रहे हैं, तो हम अपनी रियलिटी को ही अपना, आई मीन जो रियलिटी चल रही है उसे हम फाइनल कर लेते हैं, बस यही मेरी रियलिटी है।
जी। जी।
जैसे आप किसी आदमी को देखेंगे मजदूरी कर रहा है तो उसने यही मान लिया कि मैं मजदूरी कर रहा हूँ, और वो दस साल बाद भी आप मिलते हैं तो वो मजदूर ही मिलता है आपको। लेकिन वहीं पर कुछ उस मजदूर के अंदर, उन मजदूरों में आप एक आदमी को देखते हैं कि अचानक वो तो मिस्त्री ही नहीं बल्कि ठेकेदार भी बन गया, ठीक है ना।
जी।
तो बेसिकली उसने एक्चुअल रियलिटी को वहाँ से तोड़ा है और उसने अपनी एक एक वर्ड मैं दे रहा हूँ, वो potential reality है, उस potential reality को उसने एक्सपीरियंस किया है।
जी। जी।
और potential reality को एक्सपीरियंस अगर आप कर लें, यही law of attraction का सबसे बड़ा फाउंडेशन है, सबसे बड़ी नींव है कि अगर आप अपनी potential reality को पहचानना शुरू कर दें, कोई भी, जैसे वो इलेक्ट्रॉन ने अपनी potential reality को पहचाना और उसने एकदम से जंप लगा लिया।
जी। जी।
लेकिन कई बार हमारा जो बिलीफ होता है वो ये होता है कि नहीं नहीं, जो एक्चुअल रियलिटी है मेरी, जो चल रही है, मैं एक गांव में पैदा हुआ हूँ, मैं किसान का ही बेटा हूँ, मेरे पास इतनी ज़मीन है, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं और मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, मैं इतना ही कर सकता हूँ, तो वही लाइफ रहेगी आपकी दस साल बाद भी, बीस साल बाद भी, तीस साल बाद भी।
जी। राइट।
लेकिन वहाँ से कुछ लोग हैं वो जंप मार लेते हैं, वो quantum leap में जंप मारते हैं, और वो quantum leap का जो आ, को जो पीछे से एक फोर्स है वो बेसिकली आप कह सकते हैं कि वो potential reality है उसकी।
जी। तो सर एक रियलिटी वो है जो अभी मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, जो अभी मैं जी रहा हूँ, अपनी मेरी मेरा जीवन जैसा है, वो मेरी एक्चुअल रियलिटी है। और अभी आपने एक नया शब्द बोला पोटेंशियल रियल रियलिटी, तो आप इन दोनों के बीच के अंतर को बता सकते हैं?
हम्म। हाँ, आप यूँ समझिए कि इसे समझने के लिए लेमैन लैंग्वेज को एक का एक मैं लेमैन के लिए, एक आम आदमी के लिए एक छोटा सा केमिस्ट्री का एग्जाम्पल देता हूँ।
जी।
हमारे पास दो केमिकल होते हैं, एक केमिकल होता है रेड फॉस्फोरस और दूसरा होता है पोटेशियम क्लोरेट।
जी। जी।
ये दोनों स्टेबल हैं, ये दोनों अगर इनको आप अलग अलग रखे रहें तो ये स्टेबल हैं।
जी। जी।
इसकी अपनी एक रियलिटी है, एक्चुअल रियलिटी कि ये स्टेबल केमिकल है।
राइट।
पोटेशियम क्लोरेट अलग रखा हुआ है, वो एक स्टेबल केमिकल है, उसकी एक रियलिटी है कि वो ये है, स्टेबल है, दोनों को स्टेबल रखेंगे।
राइट।
लेकिन क्या आप जानते हैं इन दोनों को अगर हम मिला दें और शेक कर दें, हिला दें, तो they can create a big explosion really.
जी। really
तो इसका मतलब यह है कि इन दोनों के पास एक इनकी एक्चुअल रियलिटी है, वो स्टेबल है, लेकिन अगर इन्हें एक सिचुएशन दी जाए इन्हें दूसरे केमिकल के साथ मिलाकर, एक दूसरे के साथ मिलाकर हिलाया जाए, बस इतना सा करना है तो they can create a new reality.
स्टेबल है, राइट। जी। जी। जी।
तो जब मैं कहूँगा कि अलग रखे हैं तो एक आदमी जो लीनियर थिंकिंग वाला कहेगा कि वो कहेगा कि ये स्टेबल केमिकल है, लेकिन एक रियल जो केमिस्ट केमिकल इंजीनियर है या एक second I mean next generation का अगर वैज्ञानिक है तो वो कहेगा नहीं नहीं ये स्टेबल नहीं है, इनके अंदर एक potential reality जो मैं जानता हूँ, और उस वो इस potential reality का फ़ायदा उठाकर इसको एक बहुत बड़ा एक्सप्लोसिव बना सकता है।
राइट। जी। जी। जी।
वो किसी भी काम आए वो दूसरी बात है, वो हो सकता है कि पहाड़ तोड़ने के काम आए, ठीक है ना।
जी।
तो इसका मतलब है कि यही चीज़ हमारे अंदर भी होती है।
जी।
बेसिकली ये क्वांटम फिजिक्स से हाइजेनबर्ग मॉडल है एक, Heisenberg principle of uncertainty, Heisenberg principle of uncertainty.
जी। Okay, principle of Ji.
Basically हमें न्यूटन के सिद्धांत में ये पता चला है, सेकंड रूल ये है कि किसी चीज़ को जब चलाया जाता है तो फोर्स लगानी पड़ती है, और वो जब तक उसको फोर्स फोर्स लगती रहेगी वो मोमेंटम में बना रहेगा।
जी। राइट। राइट।
यानी कि किसी भी चीज़ को मोमेंटम में रखने के लिए आपको फोर्स लगानी पड़ेगी। Is that right?
Right, right.
Heisenberg principle ने और आई मीन अनसर्टेनिटी में ये पाया गया, जब उन्होंने क्वांटम क्लासिक आई मीन जो मॉडर्न फिजिक्स को पढ़ना शुरू किया तो पाया गया कि एटम के अंदर ये रूल नहीं लग रहा।
सच में?
हाँ सच में, आप कभी भी पढ़ लीजिएगा, अभी भी गूगल कर लें सब लोग। वो बेसिकली जो मैटर है, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको इधर से धकेलता हूं माइक को, तो मुझे इसमें मोमेंटम देने के लिए, मोमेंट आई मीन एक मूव करने के लिए मुझे फोर्स लगानी पड़ेगी।
जी। हाँ जी। फोर्स लगाना। राइट।
लेकिन ये जो माइक बना हुआ है ये मॉलिक्यूल का बना हुआ है, मॉलिक्यूल के अंदर एटम है और एटम के अंदर एनर्जी है जिसको हम कोलैप्स करके इलेक्ट्रॉन बना लेते हैं।
राइट। जी।
लेकिन सवाल यह है कि उस एनर्जी को, उस पार्टिकल को मूव करने के लिए मुझे फोर्स की जरूरत नहीं है, उसे सिर्फ ऑब्जर्व करना बाकी है।
जी।
यही आपका double I mean slit program में, यंग्स डबल स्लिट प्रोग्राम है कि जैसे ही ऑब्जर्व किया वो एकदम से पार्टिकल बन गया।
जी।
तो इसमें यह देखा गया है कि जो एनर्जी है किसी भी एटम के अंदर, उसकी, उसको मूव करने के लिए आपको फोर्स की जरूरत नहीं है, बल्कि ऑब्जर्वेशन की जरूरत है।
जी। जी।
The moment you observe you create the possibility.
It appears.
इसका मतलब है कि उस एनर्जी के अंदर जब तक उसे ऑब्जर्व नहीं किया तो एक्चुअल रियलिटी यह है कि उसे फिजिक्स के अनुसार पढ़ लो कि ये वेव है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी है, potential reality है कि उसे अगर कोई ऑब्जर्वर करता है, ऑब्जर्व करता है, तो एकदम से वो पार्टिकल में कन्वर्ट कर देता है।
जी। जी।
और कमाल की बात यह है कि वो जहां चाहे उसे कन्वर्ट कर देता है, आई मीन जहां चाहे उसे वो आई मीन क्रिएट कर देता है। वो यहां कर रहा है, यहां पर फोकस करेगा तो वो पार्टिकल यहां बन जाएगा, यहां कर रहा है तो यहां बन जाएगा।
जी। जी।
इसका मतलब यह है कि ये ऑब्जर्वर के ऊपर है कि वो उसे कहां मूव करना चाहता है, ना कि पिछली फोर्स से।
जी। जी।
इसका मतलब यह है कि वहीं पर एक सेंटेंस आया है, When you see you create a path,
When you see you create a path.
you create a path, यानी कि जहां पर आप देखते हैं वहां रास्ता निकल जाता है।
जी।
अगर इस रूल को आदमी समझ ले तो वो कभी ये नहीं कहेगा कि इस जीवन में कंपटीशन है, और वो कभी नहीं ये कहेगा कि यहां पर कमी है।
जी। जी।
यहां पर ये सेंटेंस में ही कंप्लीट अबंडेंस है, यानी कि आप किसी भी जगह पर एक रास्ता निकाल सकते हो।
जी।
सिर्फ आपको इतना करना है कि आपको सिर्फ देखना है, ऑब्जर्व करना है।
जी। जी।
यानी कि जैसे ही आप ऑब्जर्व करते हैं वहां पर एक फोर्स आती है और वो फोर्स बेसिकली उस potential reality को क्रिएट कर देती है।
जी।
ये बिल्डिंग जिसने आज हम बैठे हैं, ये कुछ साल पहले बंजर जमीन पड़ी थी, ये रियलिटी है, ठीक है ना।
जी।
वहां पर अचानक कुछ लोगों ने एक ड्रीम देखा कि भाई इसको यहाँ पर कॉलोनी बसाएंगे। कॉलोनी बसाने के बाद उस ड्रीम को बढ़ते बढ़ते कोई ठेकेदार आया, कोई बनाने वाला आया, कोई बिल्डर आया, ठीक है ना, कोई पीओपी लगाने वाला आया, कोई सामान लगाने वाला आया, and the reality is created.
जी। जी।
तो जब ये जमीन पड़ी थी, उस किसान ने तो इसके लिए इसे सोचा था कि अच्छा है ये चली गई, और उसने कुछ एक लाख रुपए में एकड़ में बेच दिया इसको, क्योंकि वो उस एक्चुअल रियलिटी को देख रहा था।
जी। जी।
लेकिन दूसरे आदमी ने इसमें potential reality को देखा है।
जी।
जहां पर आप खड़े हैं लाइफ में, हम सब जहां पर खड़े हैं, वो एक एक्चुअल रियलिटी आपको हो सकता है पसंद ना आए, लेकिन याद रखिएगा हर एक आप में से हर एक के पास potential reality है। आप यूं समझिए कि आप एक, एक लोहे का टुकड़ा पड़ा है, सड़क पे पड़ा है, एक कबाड़ी ने उसे उठा लिया।
जी। बिल्कुल।
अब वो कितने में बेचेगा? मान लेते हैं अस्सी रुपए किलो लोहा है, तो वो बेचेगा उसे पैंतीस चालीस रुपए किलो, क्योंकि वो जंग लगा हुआ है।
बिल्कुल।
और मान लेते हैं वो सिर्फ आप कह सकते हैं कि एक पाव है, यानी कि पंद्रह सोलह दस बारह रुपए का है, दस रुपए लेकर वो उसकी लेकर चला जाएगा, ये उसकी एक्चुअल रियलिटी है।
जी। राइट।
लेकिन दूसरा आदमी आएगा, इसमें से वो चार नाइफ बना देगा, चाकू बना देगा किचन के, और एक चाकू को वो पचास रुपए में बेचेगा, और वो अब दो सौ रुपए का कर दिया।
राइट। बिल्कुल। राइट।
ये वही लोहा था जो किसी के लिए सड़क पे पड़ा था, बहुत लोग रुके नहीं थे, उनके लिए ये एक्चुअल रियलिटी थी।
जी। जी।
एक आदमी ने इसलिए रुका क्योंकि उसके वो और कोई काम नहीं है, वो कबाड़ ढूंढ रहा है, उसकी रियलिटी यह है कि मुझे तो दो सौ रुपये रोजाना मिल जाए।
जी। जी।
लेकिन जिस आदमी के पास ये लोहा गया और उसने इसको चाकू बना दिया, लेकिन आगे भी सोचिएगा, हो सकता है कि ये किसी कार, कार का कार्बोरेटर बन जाता तो ये शायद तीस हजार का बिक जाता।
जी। राइट। बिल्कुल।
और अगर ये किसी पिस्टल की, आई मीन आपने कहे कि वो नली बना दी, तो शायद वो ये एक लाख रुपए का बिकता।
जी।
तो इसका मतलब है कि हर चीज में potential reality कुछ और है, एक्चुअल रियलिटी कुछ और है।
जी।
गड़बड़ ये होगी कि दुनिया हमें एक्चुअल रियलिटी दिखाती है, क्वांटम फिजिक्स हमें Potential reality दिखाती है।
जी। potential reality. जी।
हाँ।
सर इसी पे ही बहुत अच्छी एक एग्जांपल मेरे को याद आया, मैं शेयर करना चाहूँगा आपके साथ।
हाँ जरूर।
फिलॉसफी में मैंने एक पढ़ा था, कॉज एंड इफेक्ट को जब पढ़ा रहे तो बहुत आर्गूमेंट आते हैं, उसमें से एक आर्गूमेंट ये था कि जो आप सीड देख रहे हो, actual reality is it's a seed but it has potential to become a tree.
Very true, very true, very true, very true.
जी।
यही तो है कि जो आप देख रहे हैं वह नहीं है, जो आपको नहीं दिखाई दे रहा, और वो अगर आपने देख लिया वही रियलिटी है।
वो पोटेंशियल है। जी।
मैं कई बार I belong to a village, हम गांव में जाते हैं और कई बार अपने ही कुनबे वालों को समझाते हैं कि भाई चालीस साल से तुम इस काम को कर रहे हो, अब तक कोई बदलाव आया?
जी। जी।
अब तक तुम्हारे पास कोई पैसा बचा नहीं है ना।
जी।
लेकिन वो किसी भी नई रियलिटी को लेने के लिए तैयार नहीं होते, क्योंकि वो विजन ही खत्म हो गया है, वो विजन ही खत्म हो गया है।
जी। जी।
याद रखिएगा, वो सीड दिखाई दे रहा है दुनिया को, लेकिन उसके अंदर पूरा बाग बसा हुआ है।
जी।
वो सीड एक पेड़ बनेगा। मैं इसके भी परे देख रहा हूं, उस पेड़ पर पचास फल आएंगे, पचास फल नीचे गिरेंगे, अब इक्यावन पेड़ हो गए, पचासवें और एक पहला, और अगली, अगले सीजन में ये इक्यावन पचास पचास भी देंगे तो ये जंगल बन जाएगा, और तीस, तीसरे साल तक आते आते ये एक इतना खूबसूरत जंगल बन जाएगा कि ये लोगों का, अ, पर्यटन बन जाएगा, यानी कि ये यहाँ पर लोग टूरिज्म के लिए आना शुरू कर देंगे, यहाँ रिजॉर्ट खुल जाएगा।
राइट। हाँ जी। चिड़िया आएंगी। जी। जी।
लेकिन लो, एक आदमी क्या देखेगा?
Still a seed.
It's only a seed.
जी।
बस यही actual reality versus potential reality है।
जी। तो सर सवाल ये उठता है, जो हमारी potential reality है इसको किस तरीके से हम अपने लाइफ में अप्लाई करें कि हम वो पोटेंशियल, उस पोटेंशियल तक पहुंच पाए, वो बाग बन पाए जिसकी अभी आपने बात करी है।
The only thing is that when you, you break your present beliefs को, आप अपने प्रेजेंट बिलीफ को जैसे ही तोड़ते हैं तो इमीडिएटली प्रेजेंट बिलीफ का मतलब ये समझिए कि मान लेते हैं मेरी आंख पर पट्टी बंधी हुई है और मुझे यही नहीं पता कि पट्टी बंधी हुई है, और मैंने उस अंधेरे को ये मान लिया कि बस मुझे इतना ही दिखाई देता है, जो वर्ल्ड है वो काले रंग का है और वो अंधेरा है वहाँ पर।
जी। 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 जी।
लेकिन जैसे ही मेरी पट्टी खुलेगी तो मुझे क्या दिखाई देगा? बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी।
जी।
तो एक नई रियलिटी क्रिएट हो गई है।
राइट।
गड़बड़ ये हो गई कि जो भी आदमी बैठा है उस मोमेंट पर वो एक रियलिटी को ही फाइनल कर चुका है।
जी।
वो ये कहता है कि मैं इस रियलिटी से परे नहीं जा सकता। और क्यों नहीं जा सकता? यहाँ तीन लेटर हैं, पी ए डब्ल्यू।
जी। जी।
पहला चश्मा या पहली पट्टी बंधी है उसके पास, ये पोस्ट मेरे लिए कुछ भी पॉसिबल नहीं है, ये सब पॉसिबल नहीं है।
जी।
जैसे यहाँ पर बहुत सारे लोग सुन रहे हैं इस समय, तो सब एक्साइटेड हैं, बहुत अच्छी बात है।
राइट।
लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे भी लोग होंगे, ये पॉसिबल नहीं है, सब बातें हैं, सब बातें होती तो इसका मतलब साइंस प्रूव कर चुकी है।
राइट। जी।
यानी कि वो ये कह रहे हैं ये पॉसिबल नहीं है, यानी कि उन्होंने पहली पट्टी बांध ली है। जब पॉसिबल नहीं है तो इसका मतलब है आपके लिए कोई अपॉर्चुनिटी बची ही नहीं है।
करोगे भी नहीं।
I do not know, I do not know, यानी कि आप वो आदमी हैं जिसे ये भी नहीं पता कि मुझे क्या नहीं पता, यानी कि अभी आप अंधेरे के गर्भ में हैं।
Right. राइट।
यानी कि अभी अंधेरे के गर्भ में है जिसका जन्म ही नहीं हुआ, और आपकी एक रियलिटी है that I don't know, I don't know, ठीक है ना।
जी। जी।
अगर मैं कहूँ I don't know a car, तो मुझे कार के बारे में नहीं पता, पर मुझे तो यही नहीं पता I don't know that I don't know, ठीक है ना।
जी। जी।
तो उसकी पॉसिबिलिटी की उसके पास कोई आई मीन पिक्चर नहीं है।
जी।
दूसरा है कि जब वो पोटेंशियल आई मीन रियलिटी को नहीं गेन पा कर पाता, इसलिए नहीं गेन कर पाता क्योंकि वो ये मान लेता है कि I am not able, मेरे पास कोई कैपेबिलिटी नहीं है, मैं इतने के लिए बना हूँ, ठीक है ना, मैं इसी के लिए बना हूँ।
जी। जी।
फॉर एग्जाम्पल, आप किसी भी आदमी को किसी भी चीज़ के लिए ट्रेंड कर सकते थे बचपन में, ठीक है ना।
राइट।
वो दूसरी बात है कि कौन कितना बढ़िया कर रहा है, उसकी अपनी दूसरी बात है, लेकिन हमें ट्रेंड कर दिया गया इतना ही सोचने के लिए। इसे जब हम मोगल रुइज की किताब पढ़ते हैं, द ट्री ऑफ नॉलेज, या ट्री जिसको हम ट्री ऑफ डेथ भी कहते हैं, जहाँ से हमें नॉलेज मिलती है जो सोसाइटी से, उसने उसने कहा ये बेसिकली ट्री ऑफ डेथ है, क्योंकि चारों तरफ से जो आपको नॉलेज मिल रही है उसमें से 99% नॉलेज सिर्फ आपको ये मेटाफोर दिए जा रहे हैं कि आपको सिर्फ इन चीज़ों को ऐसे करना है, ट्रेंड होना है और इतनी ही सोच रखनी है।
जी। जी। राइट।
अगर इसके परे सोचेंगे तो आपको ये ये सोसाइटी कई बार डिस्कार्ड कर देगी, इम्यूनिटी से बाहर कर देगी, यू कांट थिंक, ठीक है ना।
जी।
तो फिर हम ये मान लेते हैं कि अब मेरे पास ये एबिलिटी नहीं है तो मैं अपने उस potential reality को नहीं बनाऊंगा।
जी।
तीसरी चीज़ है कि तीसरा बड़ा पर्दा है हमारी वर्दीनेस का।
जी।
हम यही नहीं मानते हैं कि मैं इसके लिए बहुत आई मीन लायक हूँ, ठीक है ना। मैं बहुत सारे लोगों को मैं कहता हूँ कि यार जो तुम काम कर रहे हो इस काम को छोड़कर कुछ और सोचो, ठीक है ना।
जी।
वो कहता है I am not worthy of it, मैं इसके लिए कहाँ सोचूं, मुझे इसके लिए कहाँ वर्दीनेस मिली है, मेरे पास कहाँ पॉसिबिलिटी है, मेरे पास कहाँ एबिलिटी है। यानी कि उन्होंने जो अपनी रियलिटी बना रखी है वो रियलिटी उनकी अपनी रियलिटी है, वो रियलिटी नहीं है।
जी। जी।
जबकि एक लोहे के टुकड़े में कितनी पोटेंशियल है, ठीक है ना।
कुछ भी बन सकता है। जी।
वो कमाल की बात है ना, मैं एक छोटा सा वो पढ़ रहा था कि एक 25 पैसे का लोहा ले लीजिएगा आप, ठीक है ना, उसे स्टील का ले लीजिएगा, उसकी कोई कीमत नहीं है।
जी। जी। राइट।
लेकिन अगर वो किसी बड़ी घड़ी का, रोलेक्स की घड़ी के अंदर वो स्प्रिंग पड़ा हुआ है, तो वो 25 पैसे का नहीं रहा।
कीमत तो बहुत है।
वो अगर वो खराब हो गया, रोलेक्स को आप स्विट्जरलैंड भेजें या जिस देश में भी बनी है, तो वो कहेगा कि इसे 5 लाख का पड़ेगा और आप दे देंगे, क्योंकि रोलेक्स वाला को 5 लाख की प्रॉब्लम है ही नहीं।
बहुत ज़्यादा कीमत है। राइट। राइट। बड़े आराम। बिल्कुल।
तो इसका मतलब यह है कि उसमें 25 पैसे के लोहे में एक potential reality ये थी कि वो एक कबाड़ में पड़ा है, और एक potential reality ये है कि वो 5 लाख में बिक रहा है।
जी। जी।
आपको पता है पहले सीडी आया करती थी, डीवीडी आया करती थी।
राइट।
What is the raw material of it? The sand.
बिल्कुल।
यानी कि सैंड है आपके पास, रेत है, ये एक रियलिटी है जो एक्चुअल रियलिटी है।
राइट।
ये कहेंगे इसका क्या करना है, दूसरी कंपनी ने उसको बना दिया डीवीडी और सीडी और एक बड़ा एम्पायर खड़ा कर दिया।
राइट। बिल्कुल।
इसका मतलब है कि किसी भी चीज के अंदर, किसी भी मोमेंट में, टाइम के हर एक टाइम के अंदर एक potential reality छुपी पड़ी है।
जी। जी।
हर एक टाइम के अंदर एक कॉलोनी बसती है और सडनली है छोटी सी, लेकिन वहां पर सब्जी वाला भी आ जाता है।
हर कोई आ जाता है वहाँ पे, पूरा इकोसिस्टम चलता है।
अचानक पता चलता है कि वहां पर आई मीन आपको टैक्सी वाले भी आने लगे, because they have seen the potential reality.
right. जी।
वो इसके परे भी देख सकते थे पर उन्होंने इतनी देखी है, ठीक है ना।
जी।
शुरू में कई लोग कहेंगे यहाँ कौन आएगा, यहाँ तो जंगल पड़े हैं, और थोड़े दिन बाद पता चलता है यहाँ जगह ही नहीं अवेलेबल है, एक भी फ्लैट खाली नहीं है।
जी।
तो जो जितना देखेगा, जो जितना ऑब्जर्व करेगा, यूनिवर्स उसे उतना ही देगा, जो जितना ऑब्जर्व करेगा।
राइट। देखा, वाह। जी।
Because the moment you observe you see the reality, rather you create the reality.
जी।
ये आपकी potential reality है। और मैं आपको एक बात बता रहा हूं, जब हम बीमार होते हैं, ये सिर्फ पैसे के लिए नहीं है, जब आप हम बीमार होते हैं, यही potential reality हम भूल जाते हैं कि हमारी हेल्थ में भी पड़ी है।
जी। राइट।
जब हम किसी आदमी को अट्रैक्ट करते हैं अपने बिजनेस में कि मुझे एक बड़ा अच्छा फाइनेंसर मिलना चाहिए, एक सपोर्टर मिलना चाहिए, ये पोटेंशियल आपके पास है, क्योंकि वो किसी न किसी को पैसा लगा रहा है ना।
राइट।
रोजाना कितने करोड़ लोग लोग पैसे लगा रहे हैं शेयर में, क्रिप्टो में, वो हमें क्यों नहीं दे रहे?
बहुत
Because we have not observed that reality. The moment we observe, immediately कोई ना कोई आ जाएगा, sir I want to invest in you.
रास्ते खुलने लगेंगे। Right.
Because the moment you observe you will start creating that momentum.
Right.
जैसे ही आप ऑब्जर्व करते हैं तो आपके अंदर का इलेक्ट्रॉन इमीडिएटली उसी तरह से मूव करने लगता है कि वो नए लेवल पर वो quantum leap लगाने के लिए तैयार हो जाए।
जी।
हाँ,
जी। सर, कल का सेशन जो आपने एंड करा था वो आपने इसी पर ही एंड करा था, create a new mind, create a new body. और I think आज मैं ऐड करना चाहूँगा, create a new potential reality for yourself.
yes, very true. Every time मैं तो ये कहूंगा कि हर टाइम, हर टाइम, इवन जब एक आदमी डिप्रेशन में आत्महत्या करने को तैयारी है ना, वो भी एक potential reality है कि भाई तू इसको एक तरफ रख दे, इस समय पता नहीं कितना बड़ा मैसेज तुम्हें मिल रहा है।
जी। जी। जी।
और मिरेकल्स में तो हम पढ़ाते हैं ना, मैं टेलीपैथी मिरेकल्स पढ़ाता हूँ, मैं लोगों से कहता हूँ जितना बड़ा ब्लॉकेज आ रहा है आपकी लाइफ में, जितना बड़ा हादसा हो, हो चुका है, इसे अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली का जो वर्ड देना था दे चुके हो, अब इससे बाहर खड़े होकर यहीं से जितना बड़ा ये खड़ा है, आई मीन हुआ है हादसा, उतना ही बड़ा आपके पास मिरेकल आने वाला है।
हाँ जी। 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 जी।
लेकिन उस समय आप ये देखेंगे कि मैं इसी रियलिटी में जीना चाहता हूं जो एक्चुअल रियलिटी है, जो ग्रीफ की आ चुकी है, या मैं यहां से बदलना चाहता हूं जो मेरे पास potential reality है।
राइट। Potential reality.
और याद रखिएगा, जितना बड़ा आपके पास इम्ब्रोग्लियो, यानी कि जितना बड़ा आपके पास रोड ब्लॉक होगा, उतना ही बड़ा आपके पास मिरेकल भी होगा, उतना ही बड़ा होगा। और देखोगे जितने भी लोगों ने कुछ स्पेशल किया है, वो तभी किया है जब उन्होंने अपनी एक्चुअल रियलिटी को पीछे छोड़ा है, और उन्होंने potential reality को मैनिफेस्ट करने के लिए अपने विचारों का, अपने बिलीफ का, अपने विजन का और अपने अंदर जो एनर्जी आई है उसका इस्तेमाल करते हुए लोगों ने उन्हें क्या बताया है, उस चेन को तोड़ा है, उस चेन को तोड़ा है।
जी सर। जी। जी।
कई बार मैं लॉ ऑफ सक्सेस पढ़ रहा था, उसमें लिखा था कि there was a eagle, Napoleon Hill ने लिखा है कि मैंने आई वाज मैं ग्रो कर रहा था अपने अपने में मुझे शौक था कि कुछ मैं क्रोज को ग्रो कर रहा था, कुछ पिजन्स को ग्रो कर रहा था, and I got a I mean eagles बच्चा मिल गया मुझे, मैंने उनको भी पालना शुरू कर दिया।
जी। हाँ जी।
एंड थोड़े दिनों में उस ईगल ने ये सोचा कि वो भी क्रो ही है, कबूतर ही है।
कबूतर। जी।
उसने कहा कि एक दिन की बात है कि आ, मैं सबको फीड कर रहा था कि अचानक वहाँ पर एक बाज उसके आके पास बैठा और ऐसा लगा कि कुछ बात कर रहे हैं।
जी।
ये it is given in law of success.
Okay.
And थोड़ी देर बाद जो कहता है कि जो मेरा पाला हुआ बाज था उसे कुछ रियलाइजेशन हुआ, उसने उसकी तरफ को देखा, ये तो मैं हूँ। फिर उन क्रोज की तरफ देखा, ये तो वो नहीं, मैं नहीं हूँ, ये तो मैं तो ये हूँ।
जी। Right, right.
And suddenly he got the new potential reality.
Reality.
और उसने कहा कि वो उड़ गया उसके साथ।
जी।
और उसने कहा कि I was very happy that he has created the real I mean potential for himself, I mean itself.
ji. Ji.
Yes. जब भी बेसिकली हमारा एजुकेशन सिस्टम भी तो क्या होना चाहिए, हमारे पास रिसोर्स की कमी नहीं है, हमें सिर्फ वो ये बता दें कि देख भाई तेरी जो एक्चुअल रियलिटी है वो ये नहीं है।
जी।
मैं एक कहानी सुनाता हूँ आपको जो मैंने पढ़ी थी कहीं जब मैं मोटिवेशनल किताबें पढ़ा करता था।
जी।
उसमें लिखा कि एक आदमी ने, एक एक बच्चा था स्कूल में पढ़ रहा था, तो उसको टीचर ने कहा कि write an essay on your life.
जी।
तो उसने एसे में लिखा that I am living a wonderful life, मेरे पास एक बड़ा एम्पायर है, मेरे पास मिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं, बड़ी कारें हैं, मैं एक बड़े घर में रहता हूँ और मेरी फैमिली है, I am देश विदेश की यात्रा कर रहा हूँ, मेरा अपना बिजनेस है, मैं लोगों की हेल्प कर रहा हूँ, मैं बहुत सारे लोगों को कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ।
जी।
तो उसने, टीचर ने उसे पढ़ा, उसने कहा कि यहाँ आओ, उसने फाड़ दिया, उसने कहा it's not your life, I know your family, write your life. उसने फिर वही लिख के दे दिया ज्यों कहती हूँ कि मैं ये लाइफ जी रहा हूँ। तो उसने कहा कि तुम्हें समझ में नहीं आता कि मैं तुमसे कह रहा हूँ कि write the essay on your life, ये तुम्हारी लाइफ नहीं।
जी।
उसने कहा सर इट्स माई लाइफ. तो कहते हैं कि करीब 20-25 साल बाद किसी यूनिवर्सिटी में एक फंक्शन था, वहाँ पर कुछ लोग थे, मतलब उसमें कन्वेंशनल हॉल में, और वहाँ पर एक पे, पेपर पढ़ने के लिए ये टीचर भी वहाँ पर आए हुए थे, अब जो आई मीन रिटायर हो चुके थे, बन का कोई काम था, और इनके दर्शकों में वो आदमी भी बैठा था जिनके इन्होंने एस्से को फाड़ा था।
जी। जी। जी।
तो पहचान लिया उसने कि तो ये तो मेरे टीचर हैं। तो जब वो लेक्चर उनका ख़त्म हो गया तो वो उसके पास गया कि sir I would like to talk to you. उसने कहा हाँ बोलो। कि can you recall an event कि जब आपने एक बच्चे के एसे को पढ़ा था माई लाइफ के ऊपर, तो उसने याद किया कि हाँ हाँ बचपन में I was there, I was a school teacher at that time, after that I grew and I became professor like this.
हम्म।
उसने कहा कि सर वो बच्चा मैं था and I am living the same life.
वाह।
यानी कि उस बच्चे ने एक potential reality को जिया है, न कि एक्चुअल रियलिटी को जिया है।
जी। जी।
तो एक्चुअल रियलिटी को छोड़ने के लिए अब सवाल ये था कि कैसे हम इसको बदलें।
राइट।
पहली चीज़ ये बात है कि सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि कबूतरों में आप ज़रूर पल रहे हैं, पर आप सब बाज हैं, आप सब बाज हैं, ठीक है ना।
जी। जी।
कई बार एक रूल है food chain.
Right.
Food chain का मतलब होता है कि देखिए हम चिकन को खाते हैं, ठीक है ना।
राइट।
चिकन हमसे पूछने लगे कि भाई मैंने कोई गलती करी नहीं, मेरे बाप ने कोई गलती करी थी नहीं, फिर आप मुझे क्यों खा रहे हैं? क्योंकि तुम फूड चेन में मेरे से नीचे हो, मेरे से ऊपर मुझे शेर खाएगा या मेरे ऊपर से जो भी बड़ा आई मीन कोई आदमी है वो करेगा।
राइट। Right.
इसमें रूल है ये, ठीक है ना।
जी।
तो फिर उसे क्या करना है चाहिए चिकन को? तो मैं कई बार कहता हूँ उसे बाज बन जाना चाहिए। ये उसके पास potential reality है, लेकिन वो सफ़र करता है अपनी एक्चुअल रियलिटी को।
जी। जी।
तो सबसे पहले आपको अपने ट्रांसफॉर्मेशन को देखना है कि मेरे पास पॉसिबिलिटीज़ भी हैं, हर एक आदमी के पास है, मेरे पास एबिलिटी है, मेरे पास वर्दीनेस है।
जी।
अब उस इन तीन चीज़ों को इकट्ठा करने के बाद एवरीबडी मस्ट मेडिटेट कि मैं और क्या-क्या कर सकता हूँ, ठीक है ना।
जी।
और उसे एक फ्यू-, बेटर फ्यूचर की पिक्चर बनानी चाहिए, जिसको कई बार मैं टाइम लाइन से बनवाता हूँ।
जी।
बहुत बढ़िया फ्यूचर को देखना चाहिए और उस फ्यूचर को किसी को बताए ना।
जी।
अगर आप बेकार की जगह पर रहते हैं तो सब लोग कहेंगे ये फ्यूचर क्यों देख रहे हो, पहले नौकरी कर लो।
वो तो हंसेंगे डेफिनेटली।
वो हंसेंगे, क्योंकि आपके गोल्स को सिर्फ वही समझ सकता है जिसके गोल बड़े होंगे।
हाँ जी। राइट।
अगर आपने छोटे लोगों को अपने बड़े गोल बता दिए तो वहां आप इंसल्ट लेकर आएंगे। So never discuss your goals in the people who could not understand your goals. ये लॉ ऑफ सक्सेस में ही मैंने पढ़ा था। तो आप हमेशा उन गोल्स को देखते रहिए और इतना विजुअलाइज करिए, इतना विजुअलाइज करिए, इतना विजुअलाइज करिए कि आप जैसे ऑब्जर्व कर रहे हो उस पार्टिकल को जो क्वांटम फिजिक्स में आपने कोलैप्स किया।
जी। जी।
और ये जो विजुअलाइजेशन है ये आपके एक इंटरनल वर्ल्ड में केमिकल को क्रिएट करेगा या सीरीज ऑफ केमिकल को क्रिएट करेगा, जिससे आपके छियासी बिलियन न्यूरॉन्स एक्टिवेट होंगे।
जी।
ये छियासी बिलियन न्यूरॉन्स अगर एक्टिवेट होंगे ये खाली नहीं बैठेंगे, ये इमीडिएटली इस यूनिवर्स के साथ बात करेंगे रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम से, नंबर एक।
जी।
नंबर दो, ये अपना मैसेज आपकी ग्लैंड्स को देंगे और आपकी ग्लैंड्स को कहेंगे कि फटाफट अपनी जेनेटिक लेवल पर चेंजेस लाओ।
जी।
यानी कि जो जीन लेकर आप आए हैं बूढ़ा, आई मीन बचपन से खराब सोसाइटी में रहकर या आई मीन लूजर्स में रहकर, वो एकदम से जीन्स बदलना शुरू हो जाएगी।
जी।
जैसे ही आपकी जीन्स बदलेगी, जीन आपको मोटिवेट करेगी कि आप खड़े हो जाओ, उधर आपको यूनिवर्स आपको सिंक्रोनिसिटी देगा।
बेटर प्रोटीन। जी।
तो इसका मतलब सिर्फ इतना सा करना, हर जगह पे तो यही तो है, become an observer, become an observer.
जी।
मैं रोजाना क्या कह रहा हूं अपनी सभी वीडियो में, और अभी तो हो सकता है कि पचास सौ वीडियो बनानी पड़े, भैया ऑब्जर्व तो करना शुरू करो।
राइट।
पर वो कहता है नहीं ये मैं ऑब्जर्व नहीं कर सकता हूं, ये कैसे पूरा होगा? तुम्हें ये नहीं पूछना है कैसे पूरा होगा। उस बच्चे की तरह सोचो, उसे नहीं पता पापा के पास पैसे है नहीं पैसा, उसने कहा कि मुझे ये किताब चाहिए पापा।
वो शक्ति करा देगी।
वो ये नहीं पूछता कि तुम पे पैसे हैं नहीं पैसे हैं, वो ये कहता मुझे ये चाहिए।
जी। जी।
अब ये उस फादर का काम है। तो जब आप यूनिवर्स से कहते हैं कि ये मेरी पोटेंशियल है, रियलिटी है, और इस रियलिटी को मैं जीना चाहता हूँ, इसमें मैंने पूरी अपनी पूरी पूरी इंफॉर्मेशन डाल दी है, इन तरह से चीज़ों को मैं आई मीन कोलैप्स करना चाहता हूँ, तो अब यूनिवर्स एक गेम खेलता है।
जी।
आपने ओम शांति ओम का डायलॉग सुन लिया, ढाई सौ रुपये का टिकट भी खरीद लिया, मैंने द एल्केमिस्ट भी पढ़ ली ये 2004 में, ठीक है ना, लेकिन यकीन किया नहीं।
राइट।
फिर यकीन क्यों नहीं किया? और वैसे भी अभी देखो ना, जिस चीज़ को भी आपने चाहा है, जैसा मैं इससे पहली वीडियो में बताया था, आपने किसी को याद किया, फोन उठाने गए कि बात करते हैं, देखा तो उसी की कॉल आई पड़ी थी।
जी।
तो ये यार सबके साथ हुआ है। इसका मतलब you have already observed an event and you have created the potential reality into the actual reality.
Right राइट।
यानी कि जो potential reality थी कि मैं उससे बात करूंगा तो एक्चुअल में क्रिएट आपने कर दी है, और ये पोटेंशियल तो हमें दी गई है।
जी।
अगर आप सांख्य दर्शन को दोबारा पढ़ें, मैं सैकड़ों बार बोल चुका हूं, सैकड़ों बार तो नहीं, पांच सात बार बोल चुका हूं, वो यही तो कह रहा है कि तुम एक बार सोच के देखो, यूनिवर्स एकदम से प्रकृति कृति में बदलने के लिए तैयार है।
जी। हाँ जी। बदल जाएगी।
वो कहती है मैं डांस करने को तैयार हूं।
जी।
प्रकृति जिसको कृति से पहले, कृति से पहले, क्रिएशन से पहले जो प्री क्रिएशन है, जिसको आप एनर्जी कहते हैं, जिसको आप गॉड कहते हैं, जिसको आप पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं, जिसको आप यूनिवर्सल एनर्जी कहते हैं, उसके अंदर एक कॉन्शियसनेस है, अद्वैत सिद्धांत में जो लिखा गया है।
जी। जी।
और कोलैप्स करने के लिए जब मैं गीता का कल भी श्लोक की बात कर रहा था, गीता के श्लोक में आप ग्यारहवां चैप्टर खोल लो और थर्टी थ्री श्लोक को खोलो, उन्होंने कहा है कि तुम कुछ ना करो।
जी। जी।
अर्जुन को समझाते हुए अपना विराट रूप दिखाते हुए भगवान कृष्ण कहते हैं, और देखिएगा कितना पहले कह के चले गए।
जी।
उन्होंने कहा तुम एक काम करो ना, तुम सिर्फ इन लड़ो और जीत कर इस राज्य को एंजॉय करो, भोग करो इसका।
जी।
मैं तुम्हें यह बताना चाहता हूं, तुम यहां पर निमित्त मात्र खड़े हो, ये ऑलरेडी मर चुके हैं और मैं जीत, तुम युद्ध जीत भी चुके हो।
जी।
यानी कि दिस पर्सन कॉल्ड भगवान कृष्ण, हम पर्सन कह रहे हैं लेकिन वो तो भगवान थे, उन्होंने वो इवेंट कोलैप्स कर ली थी।
जी। हाँ जी। जी।
जो अभी अद्वैत सिद्धांत के मोनिज्म के आई मीन एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि कुछ दिनों के बाद, हो सके मिलियन ईयर्स के बाद में आपका माइंड इस तरह से इवॉल्व हो जाए कि जैसे ही आप सोचें आपको कार मिल जाए, लेकिन अभी भी आप सोचते हैं तो मिलती तो तभी है ना।
जी। जी। जी, प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है आपकी।
प्रोसेस स्टार्ट इमीडिएटली हो गई।
बिल्कुल।
अमेजन पे जैसे बुक आपने दी तो वो आ रही है, तो देखेगा वो भी तो कोलैप्स कर रखी है।
हाँ जी।
तो मैंने कहा ये तो ये यही तो ये फिजिक्स आज बता रही है मुझे, हमारी गीता ने कब कब का बता रखा है।
बिल्कुल। जी।
And why I was शॉक्ड।
बिल्कुल।
मैं उसे उस, उस श्लोक को, अ, कई बार रटने जब, जब याद करता हूँ इमीडिएटली मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, यार मैं क्या चीज़ पढ़ रहा हूँ और ये श्लोक मुझे यही क्यों खुला इसमें।
जी। जी। राइट।
कमाल की बात ये देखो कि कल मेरे घर में मैं गीता पढ़ता रहता था, किसी ने मुझे गिफ्ट दी थी, ठीक है ना।
जी। जी।
अजीब मैं पॉडकास्ट करने गया था तो मेरी एक, आई मीन, हमारी यूट्यूबर हैं, डॉक्टर हैं, उन्होंने गीता दी, उन्होंने कहा राम सर ये आप ही के लिए मैं लेकर आई हूँ इसे, और मैंने ऐसे ही खोला और खोल कर बस पहला ही श्लोक पढ़ा और मैंने कहा यार ये तो कोलैप्स हुआ पड़ा यहाँ सब कुछ।
जी। जी। राइट।
भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि ये युद्ध मैं जीत चुका हूं, अध्याय 11 श्लोक नंबर 33, तुम तो निमित्त मात्र हो।
जी। जी।
तो याद रखना कि हम सब यहां निमित्त मात्र हैं।
निमित्त मात्र।
कृति ये कह रही है कि हम मैं कर चुकी हूं, तू एक बार बस डिसीजन ले ले।
जी।
तो आम आदमी को सिर्फ इतना समझना है कि खास बनने के लिए अगर तुम्हारे पास गोल है कि भाई अगली जनरेशन को कुछ दे के जाओ यार, अपने आप को कुछ दे के जाओ, एक बार गिल्ट फ्री होकर जी के जाओ, तो प्रकृति ने यह कहा है कि मैं कोलैप्स होने को तैयार हूं, मैं तुम्हारी डांस करने को तैयार हूं तुम्हारे आइडिया पर, मैं कृति में बदलने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मैं खुद कृति में नहीं बदल सकती।
जी। जी।
मुझे एक पुरुष चाहिए, पुरुष का मतलब है ऑब्जर्वर चाहिए।
ऑब्जर्वर। जी।
तो this is called the potential, I mean reality.
जी। जी। तो सर आपने सभी पॉजिटिव चीज़ों के बारे में अब तक हमने बात करी है, लेकिन एक सवाल ये भी उठता है कि अगर हम potential reality को नहीं जा रहे हैं, potential reality की तरफ नहीं जा रहे हैं या potential reality को नहीं बना रहे हैं, तो इसके क्या निगेटिव इफेक्ट हो सकते हैं हमारी लाइफ पर?
देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पर एक, अ, ट्वेंटियथ सेंचुरी के एक बड़े, अ, फिलोसफर ने कहा है कि आइदर you grow और यू डिके.
जी।
या तो आप ग्रो करेंगे या डिके करेंगे, या तो आप बढ़ेंगे जीवन में या फिर आप सड़ेंगे।
जी। जी।
याद रखिएगा potential reality का मतलब सिर्फ पॉजिटिव नहीं है, यद्यपि ये सिर्फ पॉजिटिव के लिए लिखा अब तक, पर अगर आप पॉजिटिव की तरफ नहीं जा रहे हैं तो जो ये रियलिटी चल रही है एक्चुअल रियलिटी, और इससे आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो याद रखिएगा you will, you may go और you will go to the lowest orbit of life, because समय तो आपके हाथ से निकलता जा रहा है।
जी।
अगर कल भी उतना ही कमा रहे थे जितना आज कमा रहे हैं तो 24 घंटे तो आपने खो दिए।
राइट।
जितनी एनर्जी कल थी उतनी आज है, 24 घंटे तो खो दिए।
राइट।
इसका मतलब है जो बढ़नी थी, कंपाउंड होनी थी, वो तो रह गई, तो इतना तो आप नुकसान कर चुके हैं।
राइट.
इसके अलावा जब आप ग्रोथ की तरफ नहीं जाएंगे तो इसका मतलब आपके पास ग्रोथ के बिलीफ नहीं है, आपके पास ग्रोथ की आइडेंटिटी नहीं है, आपके पास ग्रोथ की, आई मीन पर्पज नहीं है, आपके पास ग्रोथ की वैल्यूज़ नहीं है, इसीलिए आपके पास ग्रोथ के कोई एक्शन भी नहीं है।
राइट. राइट. जी। जी।
इसीलिए आप ग्रोथ का कोई एनवायरनमेंट का लीप, quantum leap भी नहीं मार रहे हो नए एनवायरनमेंट में जाने के लिए।
जी। जी।
तो इसका मतलब है जब आपके पास नेगेटिव बिलीफ है तो ये आपको कहाँ ले जाएंगे, नेगेटिव की तरफ, आपकी आइडेंटिटी को और छोटा करेंगे।
राइट। राइट।
और एक दिन आप पाएंगे, और ये मैं रोज़ देखता हूँ कि एक आदमी बड़े शहर में रहता था, कोई ग्रोथ नहीं करी और वो वहीं चला गया जहाँ से आया था।
जी। जी।
यानी कि ये किस्मत की बात नहीं है, बिकॉज आपने उस बिलोंगिंगनेस को नहीं एंजॉय किया जहां पर आपको पहुंचा दिया गया था।
जी।
इसीलिए जब सब सबसे पहले मैंने एक वर्ड बोला था कि वो जो इलेक्ट्रॉन है जब वो दूसरी ऑर्बिट में जाता है तो अपना कोई ट्रेस नहीं छोड़ता, पीछे का भूल जाता है, यानी कि he has burnt all the bridges.
सब पीछे का भूल जाता है। राइट। Right.
ये कहा जाता है ना कि जब आगे बढ़ो तो पिछले पुल तोड़ते चलो, कि वापसी का कोई वो नहीं है।
राइट। जी।
लेकिन अगर आपके पास वापसी का है तो जैसे ही आपके बिलीफ खराब हुए, वहाँ पर आपका मन नहीं लगा, वहाँ के लोगों के साथ आपकी बिलोंगिंग नहीं है, वहाँ के लोगों की भाषा आपको अच्छी नहीं लग रही, वहाँ आपको ग्रोथ करने के बाद अकेलेपन का या डिप्रेशन के आप शिकार हो रहे हैं, इंटरनल वॉइस आपकी बढ़िया नहीं रही, तो आप क्या करेंगे, नीचे आ जाएंगे।
जी। जी। जी।
और नीचे आके कमाल की बात है, वो आदमी बिलोंगिंग करने लगता है उन्हीं लोगों के साथ, उन्हीं मिजरेबल लोगों के साथ वो बिलोंगिंग बना भी लेता है।
राइट।
लेकिन याद रखिएगा वो यहाँ भी नहीं रुकेगा। जो आदमी फिसल रहा है या तो इधर को या उधर को, वो इधर भी नहीं पता वो कहां तक जाएगा, क्योंकि potential reality इधर भी बनती जा रही है, क्योंकि उसके नेगेटिव भी, नेगेटिव विचार भी तो potential reality क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है ना।
जी। और गर्त में गिरने के। राइट। राइट।
और उधर potential reality, तो याद रखिएगा ये तो आपके ऊपर है कि आप कौन सी डायरेक्शन में अपने फोकस को बनाए हुए हैं। ये इलेक्ट्रॉन या तो इस ऑर्बिट से नीचे वाली ऑर्बिट में जाएगा और उससे पहले फिर नीचे वाली में जाएगा, फिर नीचे में जाएगा, और एक दिन आएगा कि भाई वो आदमी ऐसा था अब नहीं रहा।
यहाँ ऊपर। जी।
एक दिन ऐसा आएगा दूसरी तरफ कि ये आदमी देखो यहाँ पर था, आज वो वहाँ पर है, आज वो वहाँ पर है, और देखो इतने लोगों ने इतनी धर्मशाला बना दी, इतनी इस आदमी ने पियो पियाऊ बना दी, इतने इसने कपड़े बना दिए, लोगों को दे दिए, इतनी किताबें बांट दी, इतनी एम्बुलेंस बना के चला गया।
जी। जी। जी।
दोनों आदमी के पास दोनों सेम रियलिटी थी, लेकिन वो रियलिटी बेसिकली डिपेंड करती है कि आपका फोकस कहाँ है, आपका आई मीन बिलीफ कहाँ है, आपकी वैल्यूज़ क्या है, आपकी आइडेंटिटी क्या है, ये आपके हाथ में है।
जी।
We are born with the unlimited potential reality and it starts with your visualizing your future.
ji.
यहीं से ये शुरू हो जाता है। बाकी तो आपको मैसेज मिलते रहते हैं, लोग मिलते रहते हैं, आप तैयार रहें। ऑर्बिट में जगह खाली है, नेक्स्ट वाली में भी और पिछले वाली में भी ऑर्बिट खाली पड़ी है आपके लिए, कहीं कोई कंपटीशन नहीं है, मिजरीज में भी और ग्रोथ में भी।
जी। राइट। सर अभी आपने एक चीज़ बोली थी कि अगर आपके पास ना ग्रोथ का माइंडसेट है, ना ग्रोथ का बिलीफ है, ना ग्रोथ का एनवायरनमेंट है, राइट। मैं उस पर्सन को अभी अगर मैं पिक्चराइज करूँ, वो एक पर्सन है जिसके पास ना ग्रोथ का माइंडसेट है, ना कुछ है, ना ग्रोथ के बिलीफ्स हैं, लेकिन वो एक पेरेंट है, तो वो पोटेंश वो एनवायरनमेंट पोटेंशियल का तो नहीं है उस समय उसके पास, लेकिन वो जो बच्चा उधर वहाँ पर है इस समय, तो उसके ऊपर जो नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है वो तो उस पर्सन से भी ज़्यादा पड़ रहा है इस समय।
बहुत पढ़ रहा है, लेकिन वहाँ पर हमेशा दो चीज़ें होती हैं इसमें। एक, वो उसको कितना मॉडल कर रहा है, यहाँ पर हमारी अनकॉन्शियस मॉडलिंग आती है।
जी। जी।
अगर वो उस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है कि मैं ये एक्सेप्ट नहीं करता, कई बार आप देखेंगे कुछ बच्चों को वो कहते हैं I don't accept, मुझे रहना ही नहीं है, तुम रह लेना, भाई बहनों से लड़ता रहता है और कई बार उसकी पिटाई भी कर देते हैं घर वाले, लेकिन वो कहता है मुझे जाना है यहाँ से, मुझे रहना ही नहीं इनके बीच में, ये तो पागल है।
जी। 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 जी।
और वो अपनी रियलिटी को क्रिएट कर लेता है।
जी।
एक दूसरा भी है कि ये चूँकि मेरा फादर ऐसा था, मैं भी ऐसा ही हूँ, ठीक है ना।
जी।
वो दो कहानियाँ ना कि एक बाप के दो बेटे थे, ठीक है ना, बाप शराबी था, एक जो बेटा है वो शराबी बनकर एड्स का मरीज, आई मीन शिकार होकर मर गया।
जी।
जो छोटा बेटा था वो आई मीन बहुत बड़ा वकील बन गया, जिन्हें ओजे सिम्पसन का केस लड़ा था।
जी।
जब दोनों से एक ही सवाल पूछा गया, how have you reached here, तो जब शराबी से पूछा गया, बड़े भाई से पूछा गया, how have you reached here, यानी कि इस बर्बादी पर आप कैसे पहुंचे, तो उसने कहा it my father was like that, what else I could have done है।
ji.
जब छोटे वाले से पूछा गया how have you reached here, कि, कि आज आप देश के, अमेरिका के सबसे बड़े वकीलों में से एक हो, ओजे सिम्पसन का केस लड़ा था उसने, जो फुटबॉलर था, उसने कहा what else I could have done, my father is like that.
जी। जी। जी।
तो सवाल यह है कि इन दोनों में से एक ने उस रियलिटी को देखा जो एक्चुअल है, लेकिन अपनी potential reality को नहीं एंजॉय किया।
जी।
दूसरे ने एक्चुअल रियलिटी को देखा और अपनी potential reality की जिम्मेदारी खुद ली।
जी।
तो हमें हमेशा अपनी potential reality की जिम्मेदारी खुद लेनी पड़ेगी, बिकॉज अदरवाइज अगर हम यही चूज करते रहे कि नहीं ये किसी और की रेस्पॉन्सिबिलिटी है या कोई और जिम्मेदार है, तो फिर हम वहाँ नहीं पहुँचेंगे जहाँ हमारे हमें पहुँचना था।
जी। जी। थैंक यू सर, आपने हमारे सभी सवालों के जवाब दिए। कल के सेशन जहाँ एंड हुआ तो मैं फिर से वो बात दोहराना चाहूँगा। Create a new mind, create a new body, create a new potential reality. अपने लिए नहीं, आपके चारों तरफ जो भी लोग हो उनके लिए भी वो potential reality बनाइए और इसी के साथ खुशी के साथ जीते रहिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.